हेलो फ्रेंड्स तो यहाँ मैं आपको 3/4 स्लीव्स की डिज़ाइन एकदम यूनिक स्टाइल से बताने वाली हूँ तो पूरा वीडियो आप ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ देखिए इसकी लंबाई है साढ़े बारह इंच तो इसका हम हाफ लेंगे तो सवा छः इंच पर निशान लगा देंगे। तो यहाँ देखिए मैं पूरी लंबाई लूँगी, कटिंग की जो डिज़ाइन है वो पाँच इंच तो उसका आधा देखिए पाँच इंच पर निशान लगा देना है। तो यहाँ देखिए बीच जो मार्जिन पर निशान था यानी ढाई इंच पर जो निशान लगाए थे वहाँ पर बीच में आपको एक इंच का निशान लगा देना है। अब देखिए यहाँ से आपको ऐसे शेप दे देना है, सिंपल सा शेप है उस तरह से। अगर आप इसकी चौड़ाई एक इंच जो है उसको बढ़ाना चाहते हैं तो उसको डेढ़ इंच भी रख सकते हैं। अब देखिए हम इसी सेम कटिंग ये बकरम का मैंने लिया है, आप पेपर पेस्टिंग भी ले सकते हैं। तो इसकी लंबाई चौड़ाई देख सकते हैं आप। तो यहाँ मैंने डबल फोल्ड करके लिया है क्योंकि मैं दोनों स्लीव्स की कटिंग एक ही साथ कर रही हूँ। तो यहाँ देखिए हाफ इंच ऊपर आपको ऐसे निशान लगा देना है एक्स्ट्रा कटिंग के लिए। तो यहाँ पर देखिए ऐसे पाँच इंच या फिर एक्स्ट्रा आप लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। तो मैं इस आधा इंच और ऐड कर रही हूँ, तो यहाँ साढ़े पाँच इंच पे हम लेंगे। अब देखिए इसको आपको आधा ले लेना है, यानी इसका साढ़े पाँच का हाफ ले लेना है। तो यहाँ हो जाएगा हमारा पौने तीन इंच। तो अब उसको हम बीच में रख करके इसका भी सेंटर मार्किंग कर लेंगे। तो इससे क्या होता है, दोनों हिस्सा जो है वो बराबर आता है। और सेंटर में एक इंच का निशान लगा देंगे। अगर आप हेल्थी हैं तो डेढ़ इंच पर निशान लगा सकते हैं। फिर देखिए ऐसे शेप दे देना आपको नॉर्मली सा, और हाफ इंच एक्स्ट्रा आपको निशान लगा लेना है ऐसे, या तो आप इंच टेप की सहायता से भी हाफ इंच का निशान लगाते हुए राउंड शेप दे दे सकते हैं। अब यहाँ देखिए इसे हमें कटिंग कर लेना है इस शेप को। तो ये देखिए कटिंग हो गई है और एक साथ देखिए हमारी दो कटिंग निकल के आ गई है। तो ये बहुत ही ट्रेंडिंग चल रहा है ये जो स्लीव्स का डिज़ाइन है। बस मैंने इसमें थोड़ा सा अलग लुक इसमें ऐड कर दिया है जो कि प्रोफेशनल तरीके से लगेगा। तो यहाँ देखिए सबसे पहले हमें अब मेन फैब्रिक को रख लेना है, उसके उसके ऊपर अस्तर के फैब्रिक को रखना है। तो मेन फैब्रिक हमें सीधे तर, तरह सीधा ही रखना है, आपको इस चीज़ का ध्यान रहे क्योंकि मैं यहाँ पे अलग से बकरम को यूज नहीं करने वाली हूँ। तो सबसे पहले हमें सेंटर मार्किंग अस्तर के फैब्रिक पे निकाल लेना है। बाजू का जो कटिंग हुआ था उसका सेंटर मार्किंग हम लगा लें। इससे क्या होता है, एकदम जो आपकी कटिंग स्लीव्स की डिज़ाइन है वो अच्छे से मैनेज होती है। फिर इसका सेंटर मार्किंग निकालने के बाद देखिए इस चीज़ का आपको ध्यान रहे कि मेन फैब्रिक के ऊपर रखना है, फिर उसके ऊपर अस्तर रखना है। अब देखिए ये हमारा डिज़ाइन ऐसे रख देना, अच्छे से इसे सेट कर लेना है। तो मैं यहाँ से आपको बता दूँ अलग से मैंने कपड़ा यूज नहीं किया है क्योंकि मेरा मेन जो फैब्रिक है वो मोटा है, तो जो बकरम है वो दिखेगा नहीं, तो इसलिए मैंने अलग से कोई अस्तर बकरम पे यूज नहीं किया है। मैं डायरेक्ट पलट दूँगी तो अंदर हो जाएगा, इसलिए दिखेगा नहीं। तो अब देखिए हमें हल्का हल्का कॉर्नर पे एकदम सिलाई चलानी है बकरम की, ताकि अच्छे से सिलाई चल जाए। आपको ज़्यादा बकरम का हिस्सा नहीं लेना है, बस थोड़ा थोड़ा उस पर आपको हल्का सा एकदम चलाना है, ज़्यादा न चलाएँ। अगर पेपर पेस्टिंग यूज होता तो उस पर आप नहीं चलाते तब भी चलता, लेकिन इस पर मैंने अलग से फैब्रिक नहीं लिया है, इसलिए थोड़ा सा बकरम के ऊपर आपको थोड़ा सिलाई लगानी पड़ेगी।
तो यहाँ देखिए एकदम हल्के हाथों से आपको ये डिज़ाइन सिलाई कर देना है और अच्छे से दोनों जो पॉइंट है वहाँ से अच्छे से आपको एक दो गांठ ज़रूर लगा दें, क्योंकि बाद में खुलने का डर रहता है। अब देखिए इसे हमें बीच से कटिंग कर लेना है। कटिंग करने के बाद देखिए हाफ़ इंच एक्स्ट्रा आपको फैब्रिक के छोड़ के ही कटिंग करना है। ये देखिए पूरा आपको एकदम बकरम से सटे हुए नहीं कटिंग करना है। तो यहाँ देखिए उसके बाद आपको पॉइंट पॉइंट पर कट लगा देना है, जिससे ये दूसरी तरफ़ आसानी से फोल्ड हो जाए। अब देखिए हमें उसी उसी डिज़ाइन के सहारे आपको दूसरी तरफ़ इसे फोल्ड पलट देना है। तो ये हमारा सीधा हो जाएगा, ये आप देख सकते हैं। तो मैंने अलग से इसीलिए फैब्रिक बकरम पर नहीं लगाया है। तो यहाँ देखिए बहुत ही आसान तरीका है। फिर उसके बाद चारों तरफ़ से हमें सिलाई लगा देनी है। तो ये बहुत ईजी तरीका है, बकरम पर कपड़ा अलग से लगाना पड़ता है और ऐसे अगर आपका मोटा मेन फैब्रिक है तो इससे काम चल जाता है, जिससे बकरम नहीं दिखता है। तो आप देखिए मैं यहाँ पे ये डोरी वाली पाइपिंग लगाना दिखा रही हूँ और आपको अगर डोरी वाली पाइपिंग सीखना है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा, मैं बताऊँगी कैसे बनाना है डोरी वाली पाइपिंग। अब देखिए यहाँ पे ऐसे आपको सीधे कॉर्नर पर रखते हुए बस पाइपिंग दिखना चाहिए, इस चीज़ का ध्यान रहे और अच्छे से सिलाई करते जाना है एकदम हल्के हाथों से। तो जो ये पाइपिंग है बहुत ही तरीका से फ्रेंड्स बनता है। आपको अगर ये पाइपिंग बनाना सीखना है तो ज़रूर बताइएगा। अगर आपको बिना डोरी वाला भी पाइपिंग सीखना है तो भी बताइएगा, बहुत ईजी तरीका से बिना डोरी के भी बन जाता है। और यहाँ पे देखिए मैं यहाँ पे कट कर दूँगी क्योंकि जो कॉर्नर है वहाँ पे अच्छे से ये हमें मैनेज करके सिलाई करना है, इसलिए वहाँ कट लगा दे। तो यहाँ पॉइंट पे देखिए सुई को इस चीज़ का ध्यान रहे, सुई वहीं पर रखना चाहिए, बस चाप को हल्के से उठा करके आपको डिज़ाइन को बनाना है। अब देखिए वहाँ से मैंने कट कर दिया था पाइपिंग को, फिर मैं अलग से उसके नीचे ये पाइपिंग लगा दूँगी तो जो हमारा कॉर्नर है वो काफ़ी अच्छे से बन जाएगा। अगर उसी में से आप फोल्ड कर देंगे वहाँ से तो वो अच्छे से नहीं, मैं अच्छे से फिनिशिंग नहीं आता है। अगर इस तरह से आप कटिंग करके लगाएँगे पाइपिंग तो काफ़ी अच्छे से फिनिशिंग आ जाती है ब्लाउज में। तो यहाँ देखिए फिर यहाँ पे भी हम कट कर लेंगे जो पाइपिंग का एक्स्ट्रा भाग है। और फिर यहाँ भी कॉर्नर पे आपको दो तीन पॉइंट ज़रूर चलाना है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कितना फिनिशिंग से ये पाइपिंग लगा है। तो ये पीछे का आप देखिए, अब यहाँ पर जो पाइपिंग एक्स्ट्रा था उसे हम कट कर लेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कितना फिनिशिंग लुक आया है, ये चीज़ आप देख सकते हैं, काफ़ी अलग लुक लग रहा है। तो अब देखिए हम नीचे भी कॉर्नर पे पाइपिंग लगा देंगे। तो फ्रेंड्स अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं तो ज़रूर जाके देखिए, बहुत सारे डिज़ाइन मैंने डाले हैं। अब देखिए मैं यहाँ पे एक कुछ नया लुक क्रिएट करने के लिए मैं कुछ अलग इसका बनाने वाली हूँ। तो ये देखिए मैंने बटन ले लिया है, वेस्टेज ये बटन है, मैं रखी रहती हूँ। और ये देखिए मैंने फैब्रिक पे ऐसे रख करके अब इसको मैं धागे के सहायता से अच्छे से बाँध लूँगी, यानी फैब्रिक वाला बटन मैं बना लूँगी अलग से, तो रहता नहीं है तो आप ये आइडिया आप ज़रूर अपना सकते हैं, किसी भी बटन का यूज कर सकते हैं। फिर उसके बाद फैब्रिक आप कोई भी कंट्रास्ट लुक देने के लिए फैब्रिक लगा सकते हैं आसानी से। अब देखिए इसे डबल धागे के सहायता से आपको अच्छे से एकदम टाइटली इसे बांधना है, कम से कम छः सात आपको ऐसे राउंड शेप देना है ताकि ये खूब अच्छे से। तो ये बहुत ईजी तरीका से बन जाता है फ्रेंड्स। ये है जो कुछ कुछ आइडिया है उसे हमें ज़रूर फॉलो करना चाहिए। तो अब देखिए इसे अच्छा से दो तीन नाट ज़रूर लगा लें, गांठ ज़रूर लगा लें ताकि ये, ये निकले ना। तो फ्रेंड्स ये अब देखिए जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसे हमें कट कर लेना है, कट करके निकाल लें। तो ये आप देख सकते हैं किसी भी Blouse design में ऐसे आप यूज कर सकते हैं कंट्रास्ट लुक देने के लिए बटन का। तो यहाँ पे देखिए मैंने बटन बना लिया है, अब इसी तरह चार बटन मैं बना लूँगी। तो अब देखिए मैं पॉइंट पॉइंट पे इसे अटैच कर लूँगी सुई धागे के सहायता से। आप चाहें तो डबल बटन का यूज कर सकते हैं कॉर्नर पर, जो काफ़ी अलग लगेगा। तो यहाँ देखिए मैंने अटैच कर लिया है और आप देख सकते हैं कितना यूनिक और प्रोफेशनल लग रहा है डिज़ाइन, एकदम अलग तरीके से। तो सो प्लीज़ आप ज़रूर बताइएगा कैसा लगा, और मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगर इसका फुल ट्यूटोरियल चाहिए ब्लाउज़ का तो भी कमेंट कीजिएगा।
तो फ्रेंड्स।
यहाँ देखिए मैंने ब्लाउज़ में भी स्लीव्स को अटैच कर लिया है, तो आप प्लीज़ ज़रूर बताइएगा कैसा लगा और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और यहाँ इसका लटकन का मैं वीडियो डालने वाली हूँ तो उसे ज़रूर देखिएगा। Thanks for watching.